Hello everyone, welcome to English for all. आज हम पढ़ेंगे on saying please. ये एक ऐसे है और इस ऐसे को लिखा था Alfred George Gardiner ने। तो चलिए शुरू करते हैं। एक नौजवान लड़का था और ये लड़का सिटी ऑफिस में काम करता था लिफ्ट मैन का। लिफ्ट मैन का मतलब जो लिफ्ट को ऑपरेट करता है, लिफ्ट को ऊपर नीचे करता है ना, उसको बोलते हैं लिफ्ट मैन। एक बार क्या होता है, वो लड़का एक पैसेंजर को लिफ्ट से बाहर धक्का देकर फेंक देता है और इस वजह से कंपनी उस लिफ्ट मैन के ऊपर फ़ाइन लगा देती है, क्योंकि उसने पैसेंजर के साथ बड़ी बदतमीज़ी करी थी। दरअसल होता क्या है कि लिफ्ट में एक पैसेंजर आता है और बोलता है कि मुझे ऊपर जाना है। लिफ्ट मैन बोलता है कि प्लीज़ लगाओ साथ में, मुझसे तमीज़ से बात करो, मुझसे रिक्वेस्ट करो कि मुझे ऊपर जाना है। पैसेंजर मना कर देता है, कहता है कि मैं नहीं लगाऊंगा प्लीज़, ऊपर लेके चलो मुझे। लिफ्ट मैन को गुस्सा आ जाता है और वो पैसेंजर को धक्का मार के लिफ्ट से बाहर फेंक देता है। तो ये सारा सियापा सिर्फ एक प्लीज़ को लेकर हुआ है। अगर पैसेंजर प्लीज़ बोल देता तो लिफ्ट मैन को गुस्सा नहीं आता और उसे वो बाहर नहीं फेंकता, या फिर लिफ्ट मैन भी पैसेंजर की बदतमीज़ी को बर्दाश्त कर लेता और पैसेंजर से नहीं बोलता कि भाई प्लीज़ बोलो, रिक्वेस्ट करो मुझसे, थोड़ा बर्दाश्त कर लेता। तो ये सारा सियापा हुआ सिर्फ एक प्लीज़ को लेकर। दोस्तों, क्योंकि दुनिया में कानून नाम की कोई चीज़ है, हम सभी को कानून को फॉलो करना होता है, इसलिए लिफ्ट मैन को उसकी सज़ा मिली और उसके ऊपर फ़ाइन लगा, क्योंकि आप किसी को सिर्फ इतनी सी बात पर धक्का नहीं दे सकते। अगर इतनी छोटी-छोटी बातों पर धक्का मुक्की होने लगी, लड़ाइयाँ होने लगी, तो फिर सोसाइटी में पीस नाम की कोई चीज़ ही नहीं बचेगी। हर कोई हर जगह लड़ता ही रहेगा। हमें भी कई बार किसी का बर्ताव अच्छा नहीं लगता, किसी की बात अच्छी नहीं लगती, बात करने का तरीका अच्छा नहीं लगता, किसी की आवाज़ अच्छी नहीं लगती। लेकिन ये सब छोटी-छोटी बातें हैं और हमें इन्हें बर्दाश्त करना चाहिए, इग्नोर करना चाहिए। लेकिन आगे राइटर ऐसे में लिखता है कि दो तरह की तकलीफ़ होती हैं। एक होती है फ़िज़िकल, जैसे मान लो आपने मेरे घुटने पर मुझे मारा और मुझे दर्द होने लगा, लेकिन वो दर्द थोड़े टाइम के लिए होगा, थोड़े टाइम के बाद वो दर्द गायब हो जाएगा। और दूसरी तरह की चोट होती है जो आपके दिल पर लगती है, जब कोई आपकी सेल्फ़ रिस्पेक्ट पर अटैक करता है, आपके ईगो पर अटैक करता है, और दिल पर लगने वाली चोट बड़ी लंबी होती है, उसका जो दर्द है इतनी आसानी से नहीं जाता। पैसेंजर ने लिफ्ट मैन की सेल्फ़ रिस्पेक्ट पर अटैक किया था। अगर लिफ्ट मैन पैसेंजर को धक्का नहीं देता तो फिर लिफ्ट मैन के दिल में पैसेंजर का ये बर्ताव चुभता रहता और उसका पूरा दिन ख़राब जाता, पूरे दिन उसको फ्रस्ट्रेशन रहती।
लिफ्ट मैन ने अपनी फ्रस्ट्रेशन पैसेंजर पर निकाल दी ताकि उसका दर्द कम हो जाए। अगर लिफ्ट मैन फ्रस्ट्रेशन को पैसेंजर पर नहीं निकालता तो फिर उसका पूरा दिन ख़राब जाता और शाम को वो अपने घर पर जाता और अपनी वाइफ से झगड़ा करता। इस वजह से लिफ्ट मैन ने पैसेंजर को धक्का देकर लिफ्ट से बाहर निकाल दिया ताकि उसकी फ्रस्ट्रेशन ख़त्म हो जाए। इसके बाद राइटर हमें एग्जाम्पल देकर समझाने की कोशिश करता है कि हम लोग किसी एक फ्रस्ट्रेशन को किसी दूसरे पर निकालते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, पापा घर के हेड हैं, पापा को उनके बॉस ने डांटा, पापा ने वो फ्रस्ट्रेशन मम्मी पर निकाल दी, मम्मी को गुस्सा आया, उन्होंने अपने बड़े बेटे पर निकाल दी और फिर बड़े बेटे ने अपने छोटे भाई पर निकाल दी फ्रस्ट्रेशन। तो इस तरह से जो फ्रस्ट्रेशन होती है ये फ़्लो करती है, आप किसी पर निकालोगे, दूसरा किसी और पर निकालेगा, और इसी वजह से बैड मैनर्स बहुत ख़तरनाक होते हैं। पूरे साल जो हम गुनाह करते हैं वो गुनाह हमें इतना नुकसान नहीं पहुंचाते जितना नुकसान हमें बैड मैनर्स पहुंचाते हैं। यहाँ तक कि जुर्म भी हमें इतना नुकसान नहीं पहुंचाता जितना नुकसान बैड मैनर्स कर देते हैं। और बैड मैनर्स के लिए कोई कानून नहीं है। कानून आपसे ये नहीं कहता कि प्लीज़ बोलो, स्माइल वाले फेस से बात करो, अच्छे से बात करो, अच्छी टोन में बात करो, ये सब कानून आपसे नहीं कहता, इसके लिए कोई लॉ नहीं है। प्लीज़ और थैंक यू ये दोनों दो छोटे वर्ड्स हैं, लेकिन ये दोनों वर्ड्स का इस्तेमाल अगर आपने शुरू कर दिया तो फिर आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो सकती है। थोड़ा हम्बल होकर तो देखो। और अगर आप सोचते हैं कि आप सामने वाले से बदतमीज़ी करेंगे, रूडली बात करेंगे और रिटर्न में वो आपसे अच्छे से बात करेगा, आपकी इज़्ज़त करेगा, तो आप बिल्कुल गलत हैं। हो सकता है कि सामने वाला जो बंदा है वो आपसे ओहदे में, पोजीशन में थोड़ा नीचे हो, इसलिए वो आपके मुंह पर कुछ ना बोले, लेकिन उसके दिल में आपके लिए नफ़रत होगी, इज़्ज़त कभी नहीं होगी। लेकिन अगर आप किसी इंसान से अच्छे से बात करोगे, प्यार से बात करोगे, तो कोई जाहिल ही होगा जो आपसे अच्छे से बर्ताव नहीं करेगा, जो आपसे बदतमीज़ी करेगा रिटर्न में। आसान लफ्ज़ों में राइटर बोलना चाह रहा है कि आप अच्छे से बर्ताव करो लोगों से, अच्छे से बर्ताव करने से आप किसी का भी दिल जीत सकते हो। कोई जाहिल ही होगा जो आपके अच्छे बर्ताव के रिटर्न में आपसे बदतमीज़ी करेगा। इसके बाद राइटर हमें एग्जाम्पल देता है वर्ड्सवर्थ का। दोस्तों मैं आपको बता दूं, english literature की दुनिया में विलियम वर्ड्सवर्थ बहुत बड़े पोएट रह चुके हैं, इनका बहुत बड़ा नाम है english literature में। तो राइटर कहता है कि वर्ड्सवर्थ जब एक गरीब लीच गैदरर से सीख हासिल कर सकते हैं। लीच एक कीड़ा होता है जो खून को चूसता है और गैदरर मतलब उसको इकट्ठा करने वाला।
लीच जो कीड़ा है उसको पकड़ने वाला। तो राइटर कहता है कि जब वर्ड्सवर्थ जो इतने बड़े राइटर हैं वो एक गरीब लीच गैदरर से सीख हासिल कर सकते हैं, कुछ सीख सकते हैं, तो हम लोग क्यों नहीं सीखते दूसरे लोगों से। यहाँ पर मैं एक बात और बता दूँ आपको, द लीच गैदरर एक पोएम का नाम है और इस पोएम को वर्ड्सवर्थ ने लिखा था और इसी वजह से यहाँ पर पोएट ने लीच गैदरर का एग्जाम्पल दिया है। तो पोएट कहता है कि वर्ड्सवर्थ जब लीच गैदरर से सीख सकते हैं तो हम और आप क्यों नहीं सीखते दूसरों से। हमें भी दूसरे लोगों से सीखना चाहिए, चाहे कोई कितना ही छोटा क्यों ना हो, आप उससे कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। इसके बाद पोएट कहता है कि लड़ाई झगड़ों ने, वर्ल्ड वॉर ने लोगों को रूखा बना दिया है। पहले ज़माने में लोग इतना र्यूड नहीं हुआ करते थे, लेकिन अब लोगों का ह्यूमैनिटी पर से विश्वास उठ गया है। लोग समझते हैं कि पूरी दुनिया में सभी लोग मक्कार हैं, सभी लोगों में चालाकियाँ हैं, सभी लोग करप्ट हो चुके हैं। इस वजह से अच्छे बर्ताव करने वाले लोग दुनिया में कम हो गए हैं और धीरे-धीरे ये लोग कम होते जा रहे हैं। हमें ये चाहिए कि हम अच्छे बर्ताव को दोबारा से दुनिया में लेकर आएं, इस र्यूडनेस को ख़त्म करें ताकि हमारी ज़िंदगियां संवर सकें। राइटर आखिर में लिफ्ट मैन को बोलता है कि अगर मैं लिफ्ट मैन को एडवाइस दे सकता तो मैं उससे बोलता कि आप अपने पैसेंजर को धक्का मत दो, आप अपने पैसेंजर से नरमी से बात करो ताकि उसको शर्मिंदगी हो और अपने बर्ताव पर पछतावा हो। धक्का देने के बाद आपने अपना ही नुकसान किया है, लेकिन अगर आप उस पैसेंजर से अच्छे से बात करते तो फिर आप अपना बदला ले सकते थे। उस पैसेंजर को अपने बर्ताव पर पछतावा होता और तब तुम्हारी असल जीत होती, तब तुम जीतते। इसके बाद राइटर कहता है कि नरमी से बात करने वाले की भले ही ऊपरी तौर से हार हो जाए, भारी तौर पर हार हो सकती है नरमी से बात करने वाले की, लेकिन अंदरूनी तौर पर उस इंसान को सुकून मिलता है, अंदरूनी तौर पर उसकी जीत होती है। मतलब मान लो आपकी और मेरी लड़ाई हो गई, लड़ाई में गलती मेरी है, लेकिन आपने मुझसे लड़ने के बजाय मुझे माफ़ कर दिया। अब बाहरी तौर पर ऐसा लगता है कि आप हार गए, लेकिन अंदरूनी तौर पर आपकी जीत हुई है। The polite may lose the material advantage, but he always has the spiritual victory. इसके बाद राइटर हमें एग्जाम्पल बस कंडक्टर का भी देता है। राइटर कहता है कि अगर बस कंडक्टर का बर्ताव अच्छा हुआ तो बस में आपका पूरा सफ़र अच्छा गुजरता है, लेकिन अगर बस कंडक्टर का बर्ताव अच्छा नहीं है तो फिर आपका पूरा सफ़र बेकार गुजरता है।
राइटर कहता है कि एक बार मुझे ऐसा लगा कि मैं अपने पैसे घर पर भूल गया। मैं बस में चढ़ गया, लेकिन बस में मैंने रियलाइज़ किया कि मैं अपने पैसे भूल गया घर पर। मैंने बस कंडक्टर को सारी बात बताई कि मेरे पास पैसे नहीं हैं, मैं घर पर पैसे भूल गया। बस कंडक्टर ने मेरी बात सुनी और कहा कोई बात नहीं, और मुझसे पैसे नहीं मांगे। इसके अलावा बस कंडक्टर ने मुझे टिकट भी दिया। लेकिन जब राइटर अपनी दूसरी पॉकेट में हाथ डालता है तो उसको पैसे मिल जाते हैं और राइटर बस कंडक्टर को पैसे दे देता है। लेकिन राइटर की नज़रों में बस कंडक्टर की इमेज बहुत ऊंची उठ गई थी, बहुत अच्छी इमेज बन गई थी बस कंडक्टर की। इसके बाद एक दिन दोबारा से राइटर उसी बस में, सेम बस में ट्रैवल कर रहा होता है और कंडक्टर भी वही होता है। कंडक्टर गलती से अपना जूता राइटर के पैर पर मार देता है। राइटर को बहुत ज़ोर की लगती है, लेकिन कंडक्टर उससे सॉरी बोल देता है और राइटर का गुस्सा एकदम से शांत हो जाता है। तो दोस्तों, इस ऐसे में एक ही चीज़ को बार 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 अलग अलग एग्जाम्पल से देकर समझाने की कोशिश की गई है कि आप अपनी लाइफ में हम्बल बनो। अगर लोग आपके साथ रूडली बात करते हैं तब भी आप उनसे नरमी से बात करो। अगर आप ऐसा करते हो तो आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी और आप किसी का भी दिल जीत सकते हो। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर लिखकर बताना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।